एक गाउं में एक बूडी माई रहती थी उसका इस संसार में कोई नहीं था इसलिए वैं अकेली ही अपना जीवन बिता रही थी एक दिन उस गाउं में एक सादू महराज आये बूडी माई ने भक्ती बाव तथा प्रेन से उन सादू महराज का आधर सत्कार किया जब सादू महराज जाने लगे तो बूडी माई ने कहा मात्मा जी आप तो इश्वर के परम भक्त हैं कृपय करके मेरा अकेला पंदूर करने का उपाई बताईए मैं अकेले पंद से उप चुकी हूँ सादू महराज ने मुस्कुराते हुए अपनी जोली से बाल गुपाल जी की एक मूर्दी ने काली और बूडी माई को देते हुए बोले माई यह लो यह आपका बालक है इसका अपने बच्चे की तरह प्रेम पूर्वक लालन पालन करती रहना बूडी माई आनन से जूम उटी वे बड़े लाढ प्यार से काणा जी का लालन पालन करने लगी काणा जी के आने से माई का सारा अकेला पंदूर हो गया था उसका पूरा दिन काणा जी की सेवा में बीटने लगए एक दिन गाउं के कुछ शरारती बच्चों ने देखा कि माई एक मूर्दी को अपने बच्चे की तरह लाड़ प्यार कर रही है नटकड बच्चों ने माई का उखास उड़ाया तथा बोले माई जंगल से एक बेडिया गाउं में घुसाया है जो छोटे बच्चों को उठा कर ले जाता है और मार कर खा जाता है तुम अपने लाल का ध्यान रखना कहीं बेडिया इसे उठा कर ना ले जाए बुडी माई ने अपने बाल गुपाल को उसी समय कुटिया में विराजमान किया और स्विम लाठी लेकर दरवाजे पर पहरा देने बैठ गई अपने लाल को बेडिये से बचाने के लिए बुडी माई बुखी प्यासी दरवाजे पर पहरा देती रही पहरा देते देते एक दिन बीता फिर दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा दिन बीत गया बुडी माई पांच दिन और पांच राते लगा तार बगैर पल के जपकाए अपने बाल गोपाल की बेडिये से रक्षा करने के लिए पहरा देती रही उस बोली बाली माई का ये भाव देब कर भगवान श्री कृष्ण जी का हरिद्य प्रेम से भर गया अब उन्हें माई का प्रेम प्रतक्ष रूप से पाने की इच्छा हुई भगवान जी ने बहुत ही सुन्दर रूप धारन किया और वस्रा भूष्णों से सुसज्जित होकर माई के पास आए भगवान की आहट पाकर माई डर गई उसे लगा कि दुष्ट भेडिया उसके लाल को उठाने आ गया है माई ने लाठी उठाई और भेडिये को बगाने के लिए उठ खड़ी हुई तब भगवान जी ने कहा माई मैं हूँ मैं तेरा वही बालक हूँ जिसकी तुम रक्षा कर रही हो माई ने कहा यह नहीं हो सकता तुम जहां से आये हो वहीं लोट जाओ मैं तुमें अपनी कुटिया में गुशने नहीं दूंगी मेरे लाल के समान इस संसार में कोई दूसरा हो ही नहीं सकता भगवान जी माई का ये भाव और एक निष्टा देखकर और अधिक प्रसन हो गए भगवान अपने वास्विक रूट में प्रकट हो गए और बोले मेरी भूली माई मैं श्री कृष्ण हूँ मैं तुमारी भक्ती से बहुत प्रसन हूँ मुझसे जुच चाहे वो बर मांग लो ये सुनकर माई भगवान श्री कृष्ण के चड़नों में गिर पड़ी और भूली मैं आपको सो सो प्रणाम करती हूँ आप मेरे प्रियर लाल की बेडिये से रक्षा कीजिए अब ठाकूर जी और अधिक पसंद होते हुए बोले चलिए माई मैं आपको और आपके लाल को अपने निश्धाम में लिए चलता हूँ वहां भेडिये का कोई भाई नहीं है इस तरह प्रभू बूरी माई को अपने निश्धाम ले गए